वहीं बीजेपी ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नेशनल हेराल्ड के मुद्दे को लेकर कांग्रेस को घेरा और कांग्रेस की दोहरी नीति पर वार किया। जरा सुनिए।
पूरा हिंदुस्तान यह मानता है कि ना किसी की जीत ना किसी का हार, कोई जीता है तो वो हिंदुस्तान की जीत है, भारत की जीत है। उस पर जिस प्रकार की टिप्पणी की गई है, मुझे लगता है यह निंदनीय है। नेशनल हेराल्ड कहती है, और मैं कोट कर रहा हूं, Why the Ayodhya verdict reminds us of the Supreme Court of Pakistan. ये जो अयोध्या का वर्डिक्ट आया है, जो सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ने यह वर्डिक्ट दिया है, उससे कांग्रेस पार्टी के माउथपीस नेशनल हेराल्ड को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की याद आ जाती है। ये शर्मनाक है, ये धिक्कार के योग्य है कि कांग्रेस पार्टी का माउथपीस इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करके हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट को कहीं ना कहीं छोटा दिखा रहा है। आगे क्या कहती है? The Supreme Court of India has ruled exactly what Vishwa Hindu Parishad and Bharatiya Janata Party wanted from the beginning, even after accepting that installing idols and demolition of the mosque was unlawful. ये सजेस्ट कर रही है नेशनल हेराल्ड। कांग्रेस पार्टी नेशनल हेराल्ड के माध्यम से यह कहने की चेष्टा कर रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने वही कहा, वही किया, वही जजमेंट दिया जो विश्व हिंदू परिषद और बीजेपी चाहती थी। यह अत्यंत दुखद विषय है। There is no judicial system in the whole world as transparent and as democratic as the judicial system of India. Bharat के सर्वोच्च न्यायालय और भारत की न्याय प्रणाली से अच्छी न्याय प्रणाली पूरे विश्व में नहीं है। उस न्याय प्रणाली के ऊपर उंगली उठाने का काम कांग्रेस की माउथपीस नेशनल हेराल्ड एक शर्मजनक तैयार तरीके से, शर्मनाक तरीके से करती है। यह धिक्कार के योग्य है।